om shanti. जैसा कि आप सभी brahmakumaris के बारे में आप सभी जान चुके हैं और हम लोग क्या ज्ञान देते हैं इसके बारे में भी, मेडिटेशन जो हम सिखाते हैं, मैक्सिमम भाई बहन इसके बारे में अब काफ़ी कुछ जानते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ से बहुत बड़े-बड़े प्रोग्राम्स होते हैं और सभी भाई बहन उस प्रोग्राम्स में आते हैं तो उनको सुनकर बहुत अच्छा लगता है। और आप सब ये भी जानते होंगे कि हम यहाँ पर कभी ये नहीं यूज़ करते good morning, good afternoon, good evening. हम सिर्फ एक ही महावाक्य यूज़ करते हैं, एक ही शब्द, om shanti. om shanti, ये सभी जानते हैं। बल्कि कई लोग तो बोलते हैं अच्छा आप ओम शांति वाले हो, तो हम बोलते हैं हाँ जी हम ओम शांति वाले हैं। अब हम कुछ ना बोलने की जगह सिर्फ ओम शांति ही बोलते हैं, तो कम से कम मन में आता है ना कि हम ओम शांति का अर्थ क्या है। तो हम वही अर्थ आपको मैं बताती हूँ। ओम शांति, देखिए ओम का मतलब क्या है, शांति के बारे में तो आप जानते हैं शांति का मतलब। ओम को पहले मुझे समझाना है कि ओम का मतलब क्या है, राइट मीनिंग क्या है। ओम का मतलब है, ओम में मेरी स्व की पहचान है, मैं कौन हूँ। अब आप कहेंगे, जैसे हम किसी से पूछते हैं ना आप कौन हैं, तो वो क्या करते हैं, अपना नाम बताते हैं, मैं सीमा हूँ या मैं पूनम हूँ, इस तरह से हम वो नाम से, या मैं so and so, my father so and so, या मैं उस घर में रहती हूँ वगैरह वगैरह, ये हम इंट्रोडक्शन देते हैं। तो ये जो हमारा इंट्रोडक्शन है या हमारा टाइटल है या जो हमारा लेबल है, ये हमारे शरीर का लेबल है। हम अपने शरीर का इंट्रोडक्शन दे रहे हैं, क्योंकि मेरी, मेरे शरीर का नाम, मेरी देह का नाम है ना ये, तो हम हमारी सबके देह के नाम है और उससे हम एक दूसरे को कॉल करते हैं। लेकिन ओम जो अर्थ है, ओम का मतलब होता, एम, ओम का अर्थ बहुत डीप है, गहरा है। देखिए जो हमारे शरीर है, वो हमारा शरीर चल रहा है, आंखें से हम देख रहे हैं, कानों से हम सुनते हैं, मुंह से हम बोलते हैं और हाथों से हम एक्शन करते हैं।
इसके अलावा हमारी बॉडी में जो ऑर्गन्स हैं, जैसे नर्वस सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, हाँ, ब्रेन हमारा काम कर रहा है, ये सब चीज़ें क्या है? ये सब चल रही हैं, लेकिन इसको चलाने वाला कौन है? अब कार खड़ी है बाहर मेरे घर पर, उसको चला, क्या कार अपने आप चल रही है कि मैंने बटन दबाया और कार चलनी शुरू हो गई? ऐसे चलती है कार? कार की चाबी भी मेरे पास है, कार भी है, लेकिन कार चलेगी? कार को चलाने वाला कोई चाहिए, मीन्स ड्राइवर कोई चाहिए जो कार को चलाए, तभी कार चलेगी। तो जैसे कार बॉडी की तरह खड़ी है, ऐसे ही मेरी देह भी बॉडी है। और इस बॉडी को कौन चलाता है? कोई शक्ति है, कोई इंजन है, कोई ड्राइवर है जो इस पूरी बॉडी को चलाता है। अब आप देखिए, जब मृत्यु होती है तो शरीर तो पूरा का पूरा पड़ा रह, पड़ा होता है ना, उसमें आंखें भी होती हैं, मुख भी होते हैं, कान होता है, पूरा शरीर एज it is पड़ा होता है। अंतर क्या होता है जीवित और मृत्यु शरीर में? जीवित शरीर सारा कार्य कर रहा होता है और मृत शरीर वो एज it is होता है, उसका कोई अंग खत्म नहीं होता, वो एज it is होता है, लेकिन वो कोई फंक्शन नहीं करता। तो एक जीवित शरीर और एक मृत शरीर, इन दोनों के बीच में क्या अंतर है? कौन इस शरीर को चलाता है कि वो अब ये मृत कह दिया, इसको मृत कह दिया, इवन इसको जला देते हैं। वो कौन सी शक्ति है, वो कौन सा ड्राइवर है, वो कौन सा इंजन है जो इस शरीर को चला रहा है? वो है आत्मा। आप सब आत्मा को जानते हैं, मानते हैं कि हाँ हमारे शरीर में आत्मा है। और जब आत्मा शरीर से निकल जाती है तो हम उसी शरीर को कहते हैं मृत शरीर। तो इससे क्या सिद्ध हुआ कि आत्मा ही इस शरीर को चलाने वाली शक्ति है। अब आत्मा कैसी है ये भी आप जानते हैं कि आत्मा इतनी सूक्ष्म है कि इन दो आंखों से किसी ने आत्मा को देखा नहीं। हम सिर्फ महसूस करते हैं, उसको देख नहीं पाते। उसका कारण वो इतनी सूक्ष्म है, इतनी सूक्ष्म है कि इन नेत्रों से, इन दो नेत्रों से हम जो छोटी से छोटी, सूक्ष्म से सूक्ष्म चीज देख सकते हैं, वस्तु देख सकते हैं, उससे भी सूक्ष्म आत्मा है।
तो आत्मा शरीर में कब प्रवेश करती है और कब निकल जाती है? हम निकल रही है और प्रवेश कर रही है, हम हैं लेकिन हम देख नहीं पा रहे, क्योंकि इन दो नेत्रों से वो विजिबल नहीं होती, वो इतनी सूक्ष्म है। तो वो जो आत्मा है वो जब शरीर से निकल जाती है तो जीवित शरीर को हम कहते हैं मृत शरीर। अंतर क्या हुआ? सिर्फ आत्मा निकल के चली गई। ये भी आप जानते हैं कि शरीर विनाशी है और आत्मा अजर अमर अविनाशी है। आत्मा पर कोई लेप झेप कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको आग का, पानी का, वायु का, पहाड़ का, कहीं से भी वो निकल के जा सकती है, वो उसका किसी चाकू, तलवार, किसी चीज का उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो जो वो आत्मा शक्ति है, वो आत्मा, अब आपको समझ आया कि आत्मा अगर शरीर में है तो शरीर काम करता है। आंखों से हम देख रहे हैं, कानों से हम सुन रहे हैं, मुख से हम बोल रहे हैं, लेकिन आत्मा निकल गई। आंखें हैं लेकिन हम देख नहीं पा रहे, मुंह है लेकिन बोल नहीं पा रहे, कान है लेकिन हम सुन नहीं पा रहे। इसका अंतर क्या हुआ? जब हम देख रहे थे आंखों से, मुंह से बोल रहे थे, तो आत्मा अंदर थी, और जब वो निकल गई तो आंखों से देखना बंद हो गया, मुख से, मतलब सारे फंक्शन बंद हो गए। इससे क्या सिद्ध हुआ? इससे सिद्ध हुआ कि आत्मा ही इस शरीर को चलाने वाली शक्ति है। और शरीर और आत्मा में अंतर, शरीर विनाशी है, वो यहीं पैदा होता है, पांचों तत्वों से बनता है और यहीं फिर वो विनाश हो जाता है। और आत्मा अजर है, अमर है, अविनाशी है। वो एक शरीर में प्रवेश करती है, उस शरीर के द्वारा वो अपना पार्ट प्ले करती है इस धरती पर। जब उस देह से उसका रोल खत्म हो जाता है, उसके बाद वो उस देह को त्याग देती है और फिर किसी दूसरे शरीर में प्रवेश कर लेती है जिसमें उसका अगला पार्ट शुरू होना होता है। तो आत्मा एक देह से दूसरे देश में, देह में, दूसरे से तीसरे देह में प्रवेश कर कर अपना पार्ट प्ले करती है, क्योंकि वो मरती नहीं है, ना वो घटती है, ना वो घिसती है, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो आत्मा अजर अमर अविनाशी है। तो अंतर क्या हुआ? अब यही आपको बताना चाह रहे हैं, देह विनाशी है और आत्मा अविनाशी है। तो मेरी पहचान क्या है? देह तो टेम्परेरी है, उसका नाम भी टेम्परेरी है, कहते हैं ना दूसरा जन्म, मेरा दूसरा जन्म।
तो मेरा दूसरा जन्म जब होता है तो ये तो विनाशी हो गया ना, ये तो खत्म हो गया इसका पार्ट। तो आत्मा ही है जो अपना रोल प्ले करती रहती है। शरीर एक उसका माध्यम है। जैसे मंदिर में देवी होती है तो उस उस उसको क्या कहते हैं? मंदिर कहते हैं, क्योंकि उसके अंदर देवी है, इसलिए उसको क्या कहते हैं? मंदिर। और आत्मा यहाँ बैठी है, यहाँ जहाँ हम तिलक करते हैं ना, यहाँ पर माताएं बिंदी लगाती हैं और पंडित लोग तिलक करते हैं। और आपने देखा होगा जब राजा युद्ध करने जाता है ना, तो जो रानी है वो आरती उतारती है ऐसे करके, उसके मुंह की आरती उतारती है और उसको तिलक लगाती है। तिलक लगाएगी और थाली से मुंह की आरती उतारती है, वो पूरे शरीर की आरती नहीं उतारती। नोट किया होगा। अगर शरीर का इम्पोर्टेंट रोल होता तो ऊपर से नीचे तक पूरे शरीर की आरती उतारनी चाहिए, लेकिन वो तो खाली मुंह की आरती उतारती है। मीन्स आत्मा यहाँ विराजमान है, भ्रकुटी के मध्य अंदर वो शक्ति जो अजर अमर है, लेकिन अति सूक्ष्म है, जो हम देख नहीं सकते, ये सिर्फ फील सभी करते हैं, हम सभी मानते हैं कि आत्मा अंदर है। तो आत्मा यहाँ बैठती है अंदर, यहाँ उसका स्थान है जिसको हम अकाल तख्त कहते हैं, क्योंकि आत्मा अकाल मूर्त है, आत्मा को कोई काल खा नहीं सकता, इसलिए उसको हमने कहा अकाल मूर्त। तो यहाँ पर दो ग्लैंड्स होती हैं, हाइपोथैलेमस ग्लैंड और पिट्यूटरी ग्लैंड। उनके बीच में उस अकाल तख्त पर आत्मा की वो सीट है। हर एक कोई अपनी सीट पर बैठता है ना, हम भी अपने घर में सीट पर बैठते हैं, ऑफिस में सीट पर बैठते हैं, ऐसे ही आत्मा की भी सीट है। तो जहाँ हम तिलक करते हैं वहाँ आत्मा की सीट है, अकाल तख्त है, तो वो वहाँ विराजमान होती है। तो हम तिलक किसको करते हैं? हम शरीर को तिलक नहीं करते, हम आत्मा को तिलक करते हैं। इसीलिए राजा लोग को तिलक किया जाता है, आरती आत्मा की आरती उतारी जाती है, ना कि शरीर की। तो आपको लगा कि आत्मा और शरीर में अंतर नजर आ रहा है ना? तो जब हम ओम शब्द बोलते हैं ना, om shanti, तो हम ओम माने मैं आत्मा हूं, ये इसका राइट मीनिंग है। ओम के भी कई मीनिंग लोग निकालते हैं, लेकिन जो राइट मीनिंग है, जो परमात्मा ने स्वयं आकर हमें बताया, ओम का अर्थ क्या है? तुम्हारी स्वयं की सत्य पहचान ओम के अंदर है। तुम आत्मा हो, तुम अविनाशी आत्मा हो, तुम अमर आत्मा हो, क्योंकि तुम मुझ परमात्मा के बच्चे हो। तो हम ओम का मतलब है मैं आत्मा हूं।
मैं देह नहीं हूं, मैं आत्मा हूं। मेरा नाम सीमा है, बाय चांस हम कहते हैं ना मेरा नाम सीमा है, तो सीमा जो नाम है वो देह का नाम है और देह विनाशी है। तो मैं, तो इसकी राइट डेफिनेशन क्या होगी? मैं आत्मा हूं और मैं आत्मा इस देह में विराजमान हूं। जैसे मेरा नाम प्रतिभा है, तो मैं किसी को अपना इंट्रोडक्शन दूंगी, राइट इंट्रोडक्शन। वो राइट इंट्रोडक्शन क्या होगा? अभी तो हम बोलते थे ना, हाँ जी, वो कहते हैं आप कौन हैं? जी मैं प्रतिभा शर्मा हूँ। अब मैं बोलूँगी राइट पहचान मिलने के बाद अब हम जो इंट्रोडक्शन देते हैं वो देते हैं, जी मैं एक आत्मा हूँ और मैं इस देह में विराजमान हूँ, इस देह का नाम प्रतिभा है। This is the right definition of me. तो ओम का मतलब मैं आत्मा हूँ और शांति, तो मैं आत्मा शांत स्वरूप हूँ, मतलब शांति मेरा स्वधर्म है, शांति मेरी नेचर है। अब आप देखिए जब बहुत ज़्यादा शोर होता है ना, तो हमें बहुत देर तक शोर अच्छा नहीं लगता, तो हम क्या बोलते हैं, ओहो प्लीज़ शांत हो जाओ। तो क्योंकि शांति मेरी ओरिजिनल नेचर है, शांति मेरा गुण है, तो मैं आत्मा शांत स्वरूप हूँ। ये है right meaning of Om Shanti. तो हम जब भी भाई बहन मिलते हैं एक दूसरे से, तो हम एक दूसरे को ओम शांति बोलते हैं कि मैं भी आत्मा हूँ, आप भी आत्मा हो, मैं भी शांत स्वरूप आत्मा हूँ, आप भी शांत स्वरूप आत्मा हो। तो हम ये एक दूसरे को ये रिवाइज कराते हैं कि हम देह से नहीं मिल रहे, हम मैं आत्मा उन आत्मा से मिल रही हूँ, मैं भी आत्मा हूँ और वो भी आत्मा है। This is the right definition of Om Shanti. यही सत्य है, यही यथार्थ स्वयं का परिचय है। तो हम भटक गए थे, हम देह को ही अपना समझने लगे, तो हम देह की ही बातें करने लगे, देह को ही देखने लगे, देह को ही सजाने संवारने लगे, तो हमारे अंदर कई विकार पैदा हो गए जिससे हम दुखी हो गए। तो राइट परिचय, अपने को पहचाने जाने, मैं आत्मा हूँ, शांत स्वरूप आत्मा हूँ, ये है right definition of Om Shanti. तो ये बहुत बड़ा महावाक्य है, इससे आपकी जीवन में परिवर्तन आ सकता है अगर आपने इसको ऐसा महसूस करके अपने को ऐसा बना लिया तो। ओम शांति।